Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your teacher Shilpi Tiwari और आज हम करने वाले हैं new chapter of your general knowledge जिसका नाम है dresses of india. क्योंकि India is very cultural rich children. हमारे देश में आपको बहुत ज़्यादा कल्चरल डाइवर्सिटी दिखेगी, हर प्रकार के लोग हमारे देश में रहते हैं। तो जब हर प्रकार के लोग रहते हैं तो हर तरह के पहनावे भी तो होते होंगे ना। और इसलिए आज हम चैप्टर में पढ़ेंगे इंडियन ड्रेसेस, कि किस प्रकार के ड्रेसेस कौन-कौन से रीजन में पहने जाते हैं। Okay, excited because this chapter is very very interesting, क्योंकि आपको सारे स्टेट्स के अकॉर्डिंग पता चलने वाला है कि वहाँ का पहनावा आखिर कौन सा है, कौन सा पहनावा लोग किया करते हैं, isn't it? So let's start the chapter children, dresses of India. Okay, the clothes we wear depend upon the weather conditions and way of living. जाहिर सी बात है कि जो क्लोथ्स हम पहनते हैं वो डिपेंड करता है कि वेदर कैसा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी में अगर आपने वुलन क्लोथ्स पहन लिए तो आप रह पाएंगे क्या? No, you will start sweating, आपको कंफर्टेबल नहीं लगेगा। तो हमारा जो भी होता है क्लोथिंग स्टाइल वो डिपेंड करता है कि मौसम कैसा है, वेदर कैसा है, किस प्रकार का क्लाइमेट है, ठीक है। Therefore, people in northern part of India wear light cotton clothes in summer and warm woolens in winter. और इसलिए चिल्ड्रन जो देश का नॉर्दर्न हिस्सा है, नॉर्थ एरियाज जो है, वहाँ पर समर में कैसे कपड़े पहने जाते हैं? लाइट कॉटन क्लोथ्स, हल्के कॉटन क्लोथ्स जिससे गर्मी ना लगे, क्योंकि ड्यूरिंग समर्स जब बिल्कुल सन एकदम अपने एक्सट्रीम हीट पे होता है तो नॉर्दर्न एरियाज में तो बहुत गर्मी होती है, तो अगर वहाँ पे उस समय कोई गर्म कपड़े पहन लेगा तो रह ही नहीं सकता। ऑल राइट, और इसलिए चिल्ड्रन वेदर वेदर के हिसाब से नॉर्दर्न में क्या होता है कि जो इंडियंस हैं नॉर्थ इंडिया के, वो लोग वेयर करते हैं लाइट कॉटन क्लोथ्स और चिल्ड्रन वूलन का पहनते हैं विंटर्स में, क्योंकि जितनी गर्मी समर में पड़ती है उतनी ही सर्दी ठंडी में पड़ने लगती है, ठीक है। तो इस तरह से वो क्लोथिंग करते हैं। तो हर जगह का ऐसा ही है, जिस प्रकार का वेदर आता रहता है लोग अपने क्लोथिंग को चेंज करते रहते हैं। क्लियर? तो चिल्ड्रन लोगों की क्लोथिंग बहुत ज़्यादा मैटर करती है देश के वेदर और क्लाइमेटिक कंडीशन पर। अब अपने देश में तो हर प्रकार के सीजन्स आते हैं और इसलिए वहाँ की क्लोथिंग क्या होती है, बदल जाती है, और हर कॉर्नर अपने इंडिया का क्या करता है, अपने कपड़ों को एक, एक अलग रूप देता है according to weather condition. Clear my dear students? ठीक है। Then in southern cities like Chennai and Bangalore, people wear the same kind of clothes throughout the year since the weather remains almost the same. So children, जैसे कि अभी मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ, this is north, this is south, this is east और this is west. अब इंडिया का जो नॉर्दर्न हिस्सा है, ये जो हिस्सा है, यहाँ पे समर भी बहुत तेज़ होती है, मतलब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, और सर्दी भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो समर में तो लोग कौन से क्लोथ्स पहन लेते हैं? कॉटन क्लोथ्स पहन लेते हैं और रिलैक्स हो जाते हैं कि भाई गर्मी से राहत मिल गई। और विंटर्स में अपने आप को बचाने के लिए सर्दी से वुलन क्लोथ्स पहन लेते हैं। लेकिन जो आपका सदर्न हिस्सा है, जैसे कि चेन्नई हो गया, बेंगलुरु हो गया, वहां जो लोग होते हैं, people wear the same kind of clothes, एक ही प्रकार के क्लोथ्स पहनते हैं थ्रू आउट द ईयर, क्योंकि वहां का वेदर हमेशा सेम ही रहता है। तो जैसे मैंने बताया कि लोग अपना पहनावा अकॉर्डिंग टू वेदर चेंज करते हैं, तो नॉर्थ में तो लोग अपने हिसाब को बदलते रहते हैं कि भाई गर्मी आ रही है तो ऐसे कपड़े पहन लो, सर्दी आ रही है तो ऐसे कपड़े पहन लो। लेकिन सदर्न जो सिटीज़ है, सदर्न एरिया की जो सिटीज़ हैं, लाइक आपका हो गया चेन्नई, केरला, योर बेंगलुरु, तो चिल्ड्रन ये सब क्या है, ये सब चिल्ड्रन क्या होते हैं, यहाँ का जो वेदर होता है it remain same throughout the year. यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं होते, बदलाव नहीं होते, जैसा मौसम है वैसा ही पूरे साल रहेगा बारह महीने। और इसलिए लोगों को अपने कपड़े बदलने की जरूरत ही नहीं पड़ती, एक जैसे कपड़े, एक तरह के कपड़े, एक मटेरियल के कपड़े वो बारह महीना पहन लेते हैं। ठीक है, तो वेदर के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा ये फर्क पड़ता है कि लोग अपने कपड़े चेंज करते हैं। क्लियर? ओके। तो in the picture you can see this boy belongs to southern India and that is why children he is absolutely fine in every type of clothing, क्योंकि सेम टाइप ऑफ वेदर रहता है तो ना ही उसको ऐसे समर में कॉटन क्लोथ्स ढूंढने पड़ते और ना ही विंटर्स में वुलन, एक जैसे कपड़े वो पहनता रहता है। क्लियर माय डियर स्टूडेंट्स? ठीक है। अब sari, salwar kameez, shirts, trousers, T shirts, jeans are commonly worn across India. तो चिल्ड्रन हमारे देश में अधिकतर आप पाओ, पाओगे कि लोग साड़ीज पहनते हैं, सलवार कमीज पहनते हैं, शर्ट्स पहन लेते हैं, ट्राउजर्स, टी शर्ट, जीन्स, ये सब अधिकतर लोग हमारे देश में पहनते हैं। They are worn across our country India. Some dresses are unique and are only worn by people of certain regions and cultures. तो अब बात यहाँ पर आई है कि कुछ खास ओकेजन में, ठीक है, कोई खास मोमेंट में चिल्ड्रन जो लोग होते हैं अलग-अलग रीजन के, स्पेसिफिक रीजन के, वो फिर अपना चिल्ड्रन ट्रेडिशनल क्लोथिंग करते हैं अपने एरिया के हिसाब से, अपने रीजन के हिसाब से और अपने कल्चर के हिसाब से। These are some traditional dresses people wear in India. और इनको हम क्या कहते हैं? Traditional dresses. ठीक है, हर स्टेट में क्या है, अपना अपना रीजन है, अपना रिलीजन है, अपने कल्चर है। तो लोग अब स्पेशल ओकेजन में, यूजुअली तो क्या होता है, लोग काम काज पे जाते हैं तो जो नॉर्मल कपड़े होते हैं वो पहनते हैं, लेकिन कोई खास ओकेजन में चिल्ड्रन लोग फिर ट्रेडिशनल अटायर पहनते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इंडिया में आप देख सकते हो कि बहुत प्रकार के ट्रेडिशनल ड्रेसेस मिलेंगे आपको, साड़ी भी मिलेगी, सलवार कमीज भी मिलेगी, हर प्रकार के आपको ट्रेडिशनल अटायर्स मिलेंगे।
ऑल राइट, क्योंकि हमारे देश में बहुत ज़्यादा अच्छे कल्चर्स हैं, काफ़ी प्रकार के रिलीजन्स हैं और सब मिलजुल के रहते हैं और एक दूसरे से अपने ओकेजन को अलग करने के लिए वो लोग क्या करते हैं, different different types of traditional dresses पहनते हैं। ठीक है, okay. During festivals and special occasion such as wedding, people dress up traditionally. तो जैसे वो फेमस ओकेजन क्या होता है, जो स्पेसिफिक ओकेजन, जैसे I am telling you कि उसी दिन लोग अपने ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहनते हैं, अपने आप को गुड गुड फील कराते हैं। तो जैसे शादियां हो गई, किसी प्रकार की पूजा हो गई, तो लोग ट्रेडिशनल ड्रेसअप करते हैं। Women wear a lot of jewellery and colourful garments. और जो भारतीय नारी होती हैं, जो इंडियन विमेन होती हैं, वो इस दिन, जिस दिन शादियां होती हैं, कोई ओकेजन होता है, तो उस दिन अच्छी अच्छी ज्वेलरीज पहनती हैं, ऑर्नामेंट्स पहनती हैं। ठीक है, so this is about the India, and because India is very very rich in cultural children, that is why we have lots and lots of traditional dresses. Okay, तो you can see एक प्रकार का रिलीजन, रीजन के हिसाब से एक ये भी ड्रेसअप है। आपको पता है इस प्रकार का ड्रेसअप कहाँ किया जाता है, कौन से स्टेट में किया जाता है? ये किया जाता है चिल्ड्रन पंजाब में। पंजाब में salwar kameez are very very famous. वहाँ पे लोग स्पेशल ओकेजन में, पूजा में, वेडिंग्स में सलवार कमीज़ पहनना पसंद करते हैं या फिर लुंगा और लुंगी और कुर्ता पहनना पसंद करते हैं। ठीक है, तो ये हर एरिया का, हर रिलीजन के अकॉर्डिंग, कल्चर के अकॉर्डिंग ट्रेडिशनल ड्रेसेस क्या हो जाती है, बदल जाती हैं, चेंज हो जाती हैं। Okay, fact, in ancient India people wore clothes without stitching. तो चिल्ड्रन बहुत पहले, बहुत पहले अर्ली मैन के टाइम पे क्या होता था कि जो लोग होते थे वो कपड़े पहनते थे बिना स्टिच किए हुए, बिना स्टिच, कोई स्टिच स्टिच नहीं होता था, सिर्फ मिला और डाल लेते थे सर से। Even when they had sound knowledge about stitching, तो ये फैक्ट है, उनको स्टिचिंग आती थी, वो बहुत अच्छे से स्टिच कर लेते थे, लेकिन स्टिल चिल्ड्रन एंशिएंट इंडिया के जो लोग होते थे उनको स्टिचिंग करना पसंद नहीं था, वो ऐसे ही डाल लिया करते थे। अब वो फैक्ट है, वो क्यों ऐसा करते थे वो तो वो ही बता सकते हैं, but this is a fact children के ऑल्दो हमारे देश के जो एंशिएंट लोग थे उनको स्टिचिंग करनी आती थी, बट स्टिल चिल्ड्रन वो क्या करते थे, वो कपड़े पहनते थे बिना स्टिच किए हुए। ठीक है, so this is a fact children, you should know about our ancient India also, है ना, क्या पहले क्या हुआ करता था। नाउ मुद्दे की बात आई कि ट्रेडिशनल ड्रेसेस फॉर मेन हम स्टेट वाइज अब देखेंगे कि कौन-कौन से स्टेट में किस किस प्रकार के ड्रेसेस पहने जाते हैं। तो पहला हम चिल्ड्रन पढ़ रहे हैं आदमियों के बारे में, मेन के बारे में। तो चिल्ड्रन स्टेट्स लाइक आपका जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, वहां पे कड़ाके की सर्दी पड़ती है, ठीक है, विंटर्स बहुत तेज होते हैं, तो इसलिए चिल्ड्रन वहां पे जो कपड़े होते हैं उनको हम कहते हैं फिरन सलवार, ओके, या फिर कैप टोपी पहनते हैं। अगर आप हिमाचल प्रदेश जाओगे तो वहां पे मैक्सिमम लोगों को देखो कि छोटी सी टोपी लगाए रहते हैं वो लोग, ठीक है। तो चिल्ड्रन वहां का फेमस जो अटायर है, ट्रेडिशनल अटायर, वो क्या है, फिरन सलवार और है टोपी, कैप।
ठीक है, और कौन से स्टेट में करी जाती है? कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में। अब जैसे कि I have already told you कि ये सारे dresses according to temperature weather change हो जाते हैं, बिकॉज वहाँ पे इतनी ठंडी पड़ती है, that is why children people love to wear pheran salwars because it gives them heat. Clear? Okay, next, next कौन सा स्टेट है अपना? राजस्थान। तो राजस्थान का घूमर डांस तो सबको पता होगा, है ना, लेकिन वहां पे कपड़े कैसे पहने जाते हैं? तो वहां पे कपड़े पहने जाते हैं अंगरख जैसे, कलरफुल टर्बन, बहुत सुंदर सुंदर पगड़ियां पहनी जाती हैं और इस तरह से काफी कल्चर्ड कलरफुल कपड़े पहनते हैं वो लोग। They just love to wear children colourful clothes. तो मेन की बात हो रही है यहाँ पे, तो अंगरखा पहनते हैं वो लोग और चिल्ड्रन डालते हैं कलरफुल टोपियां, कलरफुल टर्बन्स, पगड़ियां। अगर आप देखोगे राजस्थानी लोगों के तो they are very very colourful, very attractive and beautiful. ठीक है, तो ये कैसे कपड़े कहाँ पहने जाते हैं? राजस्थान में पहने जाते हैं। Okay, then in the states like West Bengal, Bihar, Uttar Pradesh, Haryana and Punjab, वहां पे कैसे कपड़े पहने जाते हैं? वहां पहने जाते हैं dhoti kurta या कुर्ता पजामा। तो हम यहाँ मेन की बात कर रहे हैं, तो अब आप ये मत सोचना कि why teacher is not telling about women, because we are specifically doing the dresses of men. तो वेस्ट बंगाल हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, वहाँ के जो मेन होते हैं, मेल्स जो होते हैं, वो इस प्रकार के कपड़े पहनते हैं। dhoti kurta हो गया, कुर्ता पजामा हो गया, क्योंकि वहाँ पे गर्मी भी पड़ती है तो अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करने के लिए, कंफर्टेबल फील कराने के लिए they wear bit loose clothes. Okay, dhoti kurta and kurta pyjama. Now traditional dresses for women. So after men we will do the traditional dresses for women children. तो पहला है कश्मीर। कश्मीर में जो औरतें होती हैं, लेडीज होती हैं, वो क्या पहनती हैं? तो वो भी चिल्ड्रन फिरन सलवार्स पहनते हैं। वाई? क्योंकि वहाँ पे जैसे मैंने आपको बोला कि वहाँ बहुत सर्दी पड़ती है and to protect themselves from the winter people wear phiran salwar. Clear? तो कश्मीर में जो लेडीज होती हैं they wear phiran salwar. Okay, next Rajasthan. Rajasthan में लेडीज क्या पहनती है? तो मैन के बारे में तो हमने जान लिया था कि वो ब्यूटीफुल कलरफुल टर्बन्स पहनते हैं, इजंट इट? लेकिन चिल्ड्रन जो फीमेल्स होती हैं राजस्थान की वो भी बहुत कलरफुल होती हैं, लेकिन जो attire they carry that is their ghagra choli, और ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल चिल्ड्रन उनके घाघरा चोली होते हैं, क्योंकि वो बहुत अच्छे डांसर्स होते हैं, वो घूमर किया करते हैं, and that is why they have picked up the clothes like ghagra choli. तो वहां का जो ट्रेडिशनल क्लोथिंग है दैट इज घाघरा चोली। अगर आप राजस्थान जाएंगे तो वहां पे आप देखेंगे कि लोग जो होते हैं they wear beautiful ghagra cholis, isn't it? So Rajasthan में जो ट्रेडिशनल ड्रेस वुमेन का है that is ghagra choli.
नेक्स्ट है पंजाब। सो, पंजाब के जो लोग होते हैं, पंजाब की जो लेडीज होती हैं, they wear salwar kameez with dupatta. ठीक है, मेन जो होते हैं वो लुंगा, लुंगी कुर्ता पहनते हैं, लेकिन जो वहाँ की लेडीज होती हैं उनका ये ट्रेडिशनल अटायर होता है सलवार कमीज एंड दुपट्टा। ठीक है, तो Punjabi ladies they wear salwar kameez with dupatta. Next है चिल्ड्रन सिक्किम। अब हम ईस्ट साइड के बारे में जानेंगे। तो जो ईस्टर्न साइड जो है that is Sikkim, वहां का जो ट्रेडिशनल ड्रेस है that is Baku with silk blouse. ठीक है, तो उनकी जो एक अलग स्पेशल साड़ी होती है और उसके साथ वो कौन सा ब्लाउज कैरी करते हैं, सिल्क ब्लाउज कैरी करते हैं। तो वहां की लेडीज का ये ट्रेडिशनल क्लोथिंग है Baku silk blouse, isn't it? First है मैच दी फॉलोइंग। तो आपके इस कॉलम में क्या दिया गया है, ड्रेसेस दी हैं, ओके, कैसे कैसा पहनावा होता है, और यहाँ पे उन स्टेट्स के नाम दिए हैं। तो आपको इन ट्रेडिशनल ड्रेसेस को उनके स्टेट्स के साथ क्या करना है, मैच करना है। ठीक है, तो पहला है आपका फिरन सलवार। अब फिरन सलवार कहाँ पहनी जाती है, कौन से स्टेट में लोग फिरन सलवार को कैरी करते हैं? So Phiran salwar is carried in children Jammu and Kashmir. और क्यों किया जाता है जम्मू कश्मीर में? क्योंकि वहाँ पे बहुत सर्दी होती है and to protect themselves from the winter they wear phiran salwar, ताकि उनकी बॉडी में क्या रहे, गर्मी रहे और वो गर्म रहे और उन्हें सर्दी ना लगे। और इसलिए वहाँ के वो चाहे मैन हो या विमेन हो, they wear phiran salwar. All right, next salwar kameez. Salwar kameez कहाँ पहनी जाती है? तो salwar kameez children traditional dress है पंजाब का। Okay, salwar kameez and dupatta basically कहाँ का ट्रेडिशनल ड्रेस है? पंजाब का। पंजाब की जो लेडीज होती हैं, विमेन होती हैं, they wear salwar kameez. Third है योर घाघरा चोली। अब आपने डांसेस तो देखे होंगे राजस्थान के, घूमर घूमर, तो वो पहने क्या होते हैं? वो पहने होते हैं घाघरा चोली, क्योंकि उससे उनका डांस बहुत सुंदर निकल कर आता है। So ghagra choli is children traditional dress of the state Rajasthan. Then your Baku silk blouse. तो बाकू सिल्क ब्लाउज कहाँ का ड्रेस है? तो चिल्ड्रन बाकू सिल्क ब्लाउज हमारे स्टेट के ईस्टर्न साइड के स्टेट का ड्रेस है। और ईस्टर्न साइड का स्टेट कौन सा है? ईस्टर्न साइड का स्टेट है Sikkim. So Baku silk blouse is the traditional dress of state Sikkim. और सिक्किम की कैपिटल क्या है? गैंगटोक। तो बेसिकली वहाँ के जो भी लोग होते हैं वो बाकू सिल्क ब्लाउज पहनते हैं, वो वहाँ की उनकी ट्रेडिशनल ड्रेस है। ओके, तो ये हो गया आपका मैच दी फॉलोइंग। और अगर मैं इसको नंबरिंग में कर दूं जैसे कि मैं करती हूं तो आपको आसानी से मैच दी फॉलोइंग समझ में आ जाती है। ओके, तो this is 2, this is 3 and this is 4, Sikkim. Clear? तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। ओके, तो dresses of india का ये फर्स्ट एक्सरसाइज हो गई। Now moving to next.
Now name the dresses. बहुत ही सिंपल है आप लोगों के लिए, क्योंकि ये तो आपने देखा ही होगा अपने घरों में, है ना। मम्मा पहनती है ना, कहीं जाती है बाहर तो उनको ये पहनते हुए आप जब देखते हो तो फिर आप क्यूरियस हो जाते हो कि मम्मा कहाँ जा रही है आज, इजंट it. तो ये कौन सी ट्रेडिशनल ड्रेस है जो स्पेशल ओकेजन्स में या फिर किसी प्रकार की वेडिंग, पूजा या फंक्शंस में मम्मा पहन लेती है, या फिर जब उनको गुड गुड वाली फीलिंग आती है तो कहीं बाहर जाने से पहले they wear such attire. What do you call this name, this dress name? This is a sari, right? ये है साड़ी। और चिल्ड्रन 90% इंडिया में जो लेडीज़ होती हैं वो क्या पहनती हैं? साड़ीज़ पहनती हैं। तो साड़ीज़ इंडिया की पहचान भी है। जब आप इंडिया से बाहर जाते हो तो लोग आपको साड़ी से तुरंत ये जज कर लेते हैं that you are from India, क्योंकि इंडिया की saris are very very famous children. In fact जो बाहर के लोग हैं, जो फॉरेनर्स होते हैं, people who are outside India, they also love to wear saris, क्योंकि उन्हें साड़ीज़ बहुत पसंद आती है। और ये उनके लिए बहुत ज़्यादा शॉकिंग की बात होती है कि 5 मीटर्स की लंबी साड़ी आखिर लेडीज़ बॉडी में पहनती कैसे हैं, isn't it? So children, this is a sari, और साड़ी इंडिया की फेमस ट्रेडिशनल ड्रेस में से एक है, ठीक है। Next, what is this children? So children, this is your dress chaniya choli. Okay, इसे हम कहते हैं chaniya choli, which is very very famous in Gujarat. कहाँ पहना जाता है? गुजरात में पहना जाता है, क्योंकि वहाँ पे कौन सा डांस होता है? वहाँ पे गरबा खेलते हैं, डांडिया खेलते हैं, तो वहाँ की जो लेडीज़ होती हैं उनका ये फेमस अटायर है। Specially during Navratris when they go and they play garba, they do dandiyas, they wear such traditional dress. This is known as chaniya choli. Okay, next, what is this? ये कौन सी ड्रेस है? तो आप देख सकते हैं ये तो हो गया सिंपल सा कुर्ता, और नीचे आप देख सकते हैं children, this is dhoti. So this is kurta dhoti. Okay, so I just write down here, this is kurta dhoti. Kurta dhoti काफ़ी फेमस है in the states like your Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar. वहाँ के जो लोग होते हैं, मेल्स होते हैं, स्पेशली ड्यूरिंग सम ओकेजन्स, कोई स्पेशल ओकेजन्स होते हैं, तब चिल्ड्रन वो इस प्रकार के ट्रेडिशनल ड्रेस को कैरी करते हैं, जिसमें आता है कुर्ता और नीचे आता है धोती। क्लियर? और स्पेशली आप पंडित्स को भी देखो, जो प्रीस्ट होते हैं, जो पूजा करते हैं, वो भी इसी प्रकार का ड्रेस कैरी किए रहते हैं, ठीक है। That is kurta and dhoti. So I have write down kurta and dhoti. Next, what is this? तो चिल्ड्रन आप समझ ही गए होंगे ये पंजाब की लेडी ने क्या पहन रखा है, किस प्रकार की traditional dress. So this is salwar kameez with dupatta. Okay, very very famous traditional dress in Punjab. Punjab में आप जब जाओगे तो आपको वहाँ पे मैक्सिमम लोग जो ड्रेस पहने मिलेंगे वो मिलेंगे सलवार कमीज़ विद दुपट्टा में। वहाँ पे फेमस फेमस और सुंदर सुंदर सूट्स मिलते हैं, क्योंकि वहाँ का तो ड्रेस ही यही है, ट्रेडिशनल ड्रेस ये है, और इसलिए वहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर और यूनिक आपको पीसेस मिलेंगे सलवार कमीज़ एंड दुपट्टा के। तो नेक्स्ट टाइम जब आप जाओ पंजाब तो अपनी मम्मा या सिस्टर्स को ये बोल देना कि if you want to buy some beautiful salwar kameez dupattas then we must go to Punjab. Okay, क्योंकि वहां का ट्रेडिशनल ड्रेस है salwar kameez and dupatta. All right, now what is this? So children, इसे कहते हैं लुंगी एंड कुर्ता। ओके, और ये पहनी जाती है साउथ इंडिया में। जो साउथ इंडिया में जब वेडिंग्स होती है या फिर किसी प्रकार का स्पिरिचुअल कुछ काम होता है, फंक्शन होता है, तो वहाँ के जो मेल्स होते हैं साउथ इंडियन के, लाइक केरला हो गया, तमिलनाडु हो गया, तो वहाँ के लोग चिल्ड्रन इस प्रकार के ड्रेस को कैरी करते हैं। So this is lungi and kurta. Okay, अगर आप कभी मूवीज़ देखे हो या फिर कोई पिक्चर देखे हो साउथ इंडिया की तरफ की, तो चिल्ड्रन आपने देखा होगा कि वहाँ के जो लोग होते हैं वो इस प्रकार के ट्रेडिशनल ड्रेस को कैरी करते हैं। So this is lungi and this is kurta. All right, तो अब आपको समझ में आया कि हमारे देश में कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है। हर एक कॉर्नर में इंडिया के आप देख सकते हो कि लोग अलग-अलग प्रकार के ड्रेसेस को कैरी करते हैं, and that makes our country look beautiful and colourful, isn't it? तो ये चैप्टर यहीं खत्म होता है dresses of india का। अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने हैं तो जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिसपे लिखा रहेगा India number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी क्लासेस। फॉर एग्जाम्पल आप क्लास 3 में हैं, आप क्लास 3 क्लिक करेंगे और जैसे ही आप क्लास 3 क्लिक करेंगे आपके सारे टीचर्स विद their subjects आपको दिखेंगे। अब आप मान लीजिए आपको gk पढ़ना है तो आपने gk क्लिक किया और जैसे आप gk क्लिक करते हैं आपके gk के चैप्टर वाइज वीडियोस आपको दिखने लगते हैं। अब आप मान लो कि आपको कोई पर्टिकुलर कोई वीडियो देखना है gk का, तो आपने gk का वो पर्टिकुलर वीडियो प्ले किया, तो इस प्रकार से आप वीडियो देख सकते हैं और समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका chapter dresses of India children. Next class में हम न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ मिलेंगे, लेकिन तब तक के लिए जैसा मैं कहते आई हूँ, Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.